Hello students, good morning. How are you? I hope you all will be fine at your home. Stay home and stay safe. Class first, subject English reader, lesson number 11, unit 6. Chapter name क्या है? If I were an apple, यदि मैं एक सेब होता। स्टूडेंट्स, ये एक छोटी सी पोइम है जिसमें क्या है, ये जो बॉय आपको पिक्चर में दिख रहा है ये इमेजिनेशन कर रहा है। क्या इमेजिनेशन कर रहा है कि if I were an apple, यदि मैं एक सेब होता। चलिए पोइम को अपने रीड करते हैं। If I were an apple, यदि मैं एक सेब होता, एन एप्पल यानी एक सेब, and grew on a tree, और एक पेड़ पर उगा होता। I think I had drop down, तो मैं सोचता, क्या सोचता, I had drop down on a nice boy, मैं किसी प्यारे से लड़के पर गिरता। किस पे गिरता? नाइस बॉय यानी प्यारा लड़का या अच्छा लड़का, प्यारे से लड़के पर गिरता। I wouldn't stay there, stay मतलब रुकना, देयर यानी देयर किसके लिए यूज़ किया गया है? ट्री के लिए यूज़ किया गया। जो बॉय है वो क्या सोच रहा है, यदि मैं एक सेब होता तो मैं पेड़ पे उगा होता और मैं एक प्यारे से लड़के पे गिरता। I wouldn't stay there, stay यानी रुकना या लगे रहना, क्योंकि मेरे पेड़ पर रहने से गिविंग नोबडी जॉय, किसी को भी खुशी नहीं मिलती। I I had fall down at once, मैं एक बार नीचे गिरता, एंड से और कहता, ईट मी माई बॉय, मुझे खा लो बच्चे या लड़के। चलिए रिपीट करते हैं पोइम को। If I were an apple and grew on a tree, यदि मैं एक सेब होता और एक पेड़ पे उगा होता या लगा होता। I think I had drop down, मैं सोचता कि मैं गिरता, on a nice boy like me, मेरे जैसे प्यारे लड़के पर गिरता। I wouldn't stay there giving nobody joy, nobody joy यानी किसी को भी खुश, जॉय होता है खुशी या आनंद, गिविंग यानी देना, यानी पेड़ पर लटके रहने से मैं किसी को भी खुशी नहीं दे पाता। I had fall down at once, मैं एक बार नीचे गिरता, एंड से और कहता, क्या कहता, ईट मी, मुझे खाओ, माय बॉय यानी लड़के या बच्चे मुझे खा लो। पूरी पोएम है ये छोटे से बच्चे के बारे में जो क्या कर रहा है, इमेजिनेशन कर रहा है कि यदि वो एक एप्पल होता। न्यू वर्ड्स, चलिए एप्पल, एप्पल का मीनिंग आपको पता है ना क्या होता है, एप्पल मीनिंग सेब, बॉय, बॉय मीनिंग लड़का, ईट मीनिंग खाना, ड्रॉप मीनिंग गिरना, जॉय मीनिंग खुशी।
I like to eat an apple मुझे एक सेब खाना पसंद है। We clap our hands with joy और हम अपने हैंड क्या करते हैं? क्लैप करते हैं। क्लैप यानी ताली बजाना, हाथों से ताली बजाते हैं किस विद जॉय यानी खुशी के साथ। तो students tell me do you like eat an apple क्या आपको सेब खाना पसंद है? I hope you all will be like reading is fun पढ़ना क्या है एक? मज़ा है, यानी चलिए अपने इसको रीड करते हैं। वेयर is the Apple अभी अपनों ने पोइम रीड करी थी एप्पल है वो कहाँ पे है? तो आएगा the apple is hanging on the tree apple है वो कहाँ होते हैं? पेड़ पे लटक रहे हैं। ये देखिए पिक्चर में देख रहे हैं ना, ये पे, पेड़ है और ये क्या है? एप्पल है। Where is the boy boy है वो कहाँ है? पिक्चर में देखिए बॉय कहाँ है? यस अंडर ए ट्री यानी पेड़ के नीचे। How can the boy get the apple जो बच्चा है, लड़का है, उसने एप्पल है, वो कैसे प्राप्त कर सकता है? उसने कैसे प्राप्त किया? ये देखिए पिक्चर में ये बॉय है, क्या कर रहा है? पेड़ के ऊपर चढ़ा हुआ है ना? तो the boy can get the apple by climbing on the tree. Climb यानी चढ़ना। बच्चे ने पेड़ के ऊपर चढ़ के एप्पल है वो प्राप्त कर सकता है। Do you like apples? Tell me students, do you like apples? क्या आपको एप्पल्स पसंद है? I hope आपको पसंद है तो we write here yes I like apples. Have you ever climbed a fruit tree? क्या आप कभी किसी फलदार पेड़ पे चढ़े हो? I hope आप नहीं चढ़े हो तो अपने आप राइट कर सकते हैं no I have never climbed a fruit tree. Fill in the blanks. If I were a bird, अगर मैं, यदि मैं एक पक्षी होता, I would क्या करता? फ्लाई। तो अपने यहाँ पे क्या राइट करना है? Fly. If I were a bee, यदि मैं एक मक्खी होता, I would buzz. Let's read and write. ये अपने एस टी यू वी ये आपने रीड करने हैं और इनके ऊपर ऊपर से ऐसे इनको जॉइंट करके डॉट्स को राइट करने हैं। Do it your self. अपने अपनी बुक में आपको ये कंप्लीट करने हैं। से अलाउड यानी जोर जोर से आपको ये कहना है या बोलना है। Apple, pupil, ripple, drew, grew, threw, dew, few, mew, ball, curl, fall. Word fun, fill in the letters to complete the crossword puzzle. Use the pictures as clue to find the fruit. यानी एक पजल है, इसको अपने कंप्लीट करना है। किसकी हेल्प से? ये फ्रूट के रूप में अपने को कुछ क्लू दिए हुए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये किसकी पिक्चर है? Orange. So we write here ओ आर और जी ई ये अपने को दिए हुए हैं, बीच में क्या आएगा? A N O R A N G E orange. Second क्या है, ये क्या है? Grapes. G R A P E S grapes. Third पे क्या है? Mango. M A N G O mango. Fourth पे क्या है? Banana. B A N A N A banana. Fifth पे क्या <clears throat> सिक्स्थ पे क्या है? Pear. P E A R pear. और फिफ्थ पे क्या है? Apple. So A double P L E apple. हो गई अपनी puzzle complete. Which is your favourite fruit? आपका फेवरेट फ्रूट कौन सा है? Say why you like it. और आपको ये भी बताना है कि वो आपको क्यों पसंद है। First in your own language, पहले आपकी खुद की लैंग्वेज में, एंड then in English, और उसके बाद इंग्लिश लैंग्वेज में आपको बताना है कि आपका फेवरेट फ्रूट है वो कौन सा है। Do it yourself, ये आपको अपने आप करना है। ये चैप्टर है अपना कंप्लीट हो चुका है स्टूडेंट्स। इसके question answer and word meaning PDF में आपको सेंड कर दिए जाएंगे। आप उन्हें लर्न करें अच्छे से और अपनी नोटबुक में राइट करें। Thank you.